सर्दार नरिंदर सिंक पूर्दी पुस्तक अंतर्चात दा पहला लेक उद्दम अते उद्षा असी किसे नू उदों तक सुन्दर नहीं समझ दे जदों तको साडेवल परवानगी परी मुस्कराट नालवेखन दा उद्दम ना करे उस दी अजयी तक्कनी साडे आले द्वले उद्षा दा वातावरन सिर्जदी है निर्सन दे सोनी इस्तरी दे मन दी दुनिया विज उद्दम नाल ही दाखल होया जा सकते उद्षा तो बिन उदी नजर दी मार थल्ले ओना संभव नहीं हुन्दा जदु कोई इस्तरी तो अड़े वर के किसे पुर्षदी प्रेमिका बन दी है तान तो अड़ा उद्दम ते उस दा उद्षा जान तो अड़ा उद्षा ते उस दा उद्दम किकली कलीर पौन दी हन ते दो में तेरा कलपन अते अनभुव दिया नमियां सिखरा चोंदिया हन इमें उद्दम ते उद्षा इक दुझे नू ताल दिन दे हन इक दुझे दी ताल विच नचन दिये तांग ही सानो उड़ाई फिर दी है उद्दमत युट्शा ओ टाला हन जिना नलसी जिन्दगी दे वार सेंदी हां इमें ही उद्दमत युट्शा साथी कमान दे ओ दो सिरे हन जिना राईयसी अपने इराध्यां दे तीर दूर दुमे लवल सेद दे हां बच्चे पती पतनी दे सांजे उद्दम दा ही फाल हुन दी हन। जदों कोई इस्तरी मां बन दी है, ता अपने होर अनिका कमांदे नाल, उस विच बच्चे नू पालन दा उद्दम अति उत्षा आप मुहारे पैदा हो जान दी हन। इस्तरी पामे सारे खेत्रां विच किसे ना किसे उते निर्बर हुन दी है, पर बच्चे नू पालन दे पक तों, उपूरन पांथ सुतन तर है, उस दे इस कारज विच ना कोई दखल दन दै, ते ना ही उओ कोई दखल सैन कर दी है, उओ उत्षा दी फोहार विच पिजदी र दो सके प्रामा नालों, जे चाचे ताय दे दो पुत्तर रलके चलन, तां उद्दम करन, तां सड्डे पेंडू समाज वेच उनानू होर विवड़ी ताकत समझया जम्द है, इस्तरी उसे अनू पात विच प्यार मोड़ दी है, जिनने उद्दम नालूसता प्यार प्राप किता गया होई, जेड़ी अपनी प्रेम का लेवदेरे खत्री मुल लेंदी हन, उनानू मिलनी दा निग वीवदेरे मिलदे है, इसे करके कहन दी हन के प्यार उँ अन्बव है, जिस विच दोहां तिराने इक दुज्जे विच्चों लंगणा होंदे है, आर पार होना होंद जंग विच हर किसीनू बहादरी विखोन दा अवसर मिलदे है, इही नेम जिन्दगी उत्तेवी लगगो होंदे है, उद्दम तो बिना उदेश के वलिक इच्छा बन के रह जानदे है, केंदे हन जे नियत सिद्धी हुवे ता गल्त रस्तावी ठीक थां पहुंचा देंद केंद वले केंदे हन के पहला फैसला कर लो कि ए काम करने फिर मन टंग तरीका पिलब लेगा, निर्सन दे हर कम अपने उद्मी नाइकां दे मूड़ियां ते उस्री हुंदी है, इना नाइकाने साड़े देश नू बनाया उसार्या ही नहीं हुंदा, सगोई स्विच रोहानी ते इखलाक की शक्ती भी परी हुंदी है, इखलाक तो सखना उद्दम कोरा पखंड हुंदा है, इसे करके क्या जन्दा है, के जदों लोक तो खे बाज हो जान, तासी जायदादा ते चीजां वस्ता विच्चों तसल्ले पाल दे है, जदों तक सब्सक्राइम थोन दा उत्षा नहीं जागदा, अते अपनी अग्यानता किसे दे ज्ञान नाल वत्टाउन दा उद्दम नहीं उपजदा, कोदों तक नाता साड़ी विचार सिद्दे हुंदे हैं, ते नाई साड़ी विच सुहिर्दता अते साउपना उपजदे हैं, उद सब्सक्राइम थोन दा उद्दम नहीं हुंदा, उद्दम कुझ कर्वखोन दी इच्छा दा अंद्रों फुट्या जश्मा है, ये बारूं पैन वड़ा मी नहीं, उद्दम दी हार खेतर विच परशंसा हुंदे हैं, सूरज उद्दम दा परतीक है, उद्दम व्यक्ति गत हुंदा है, उद्दम दी है, उद्दम दी ही हुंदे है, उद्दम दी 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 है, ते समाज दो में शक्तिशाली हुन्दे हन। कोई भी चंगा कम अजया नहीं हुन्दा, जिस दा समाज नू लाब होवे, ते कर्न वाले नू नुगसान। कईयां दी आदत हुन्दी है, कि उग कम उद्वें कर दे हन, जदो स्थिती उनानू तके मार दी है। अजय एक आमनू ना परवानगी मिल दी है, ते नाई परशंसा हुन्दी है, अजय एक काम दी पदर्वी उच्ची नहीं हुन्दी है। सानू उही प्रेर दी हन, जिना विच अपना कम आप करंदी योगता हुन्दी है। इव यक्ती नमे रहां ते चल दी हन, अर्थ ता इना दी वर्थों विच्चों जन्म दी हन। जे उदेश सपश्ट ते निश्चित ना हुन्दी तव डेकलू कारे, मुहिम्मा ते मोर्चे भी सफल नहीं हुन्दी। उद्दम ओ योगता है जड़ी मौक के आंदे भूहे खोल दी है। इस योगता दी प्राप्तीली किदरे जान दी लोडनें, ए योगता हर किसे विचु हुंदी है, अपने निता प्रती दे निके निके कमा विच्वी उद्ध मते उत्षादा प्रग्टावा, तो अड़ी उद्धमी सम्रथानू वदाएगा नित दे हाडे निकां विच्वी ती तो अड़ी संपर्क विचौंदी हैं, जेडे तो अड़ी चंगा या माड़ा काम करन्दी सम्रथानू वदाओंदी हैं, जेडे केवल तानली काम करदी हैं, ते जिनानू काम दे बदले केवल तान मिलदा है, उनानू समझ लेनां चाहिद के नाव पूरा कम कर दे हन, ते नाई उना नू कम दे बदले पूरे पैसे मिल दे हन, कम ता दूजियां दे संपर्क विच आणदा वसीला है, दूजियां दे संपर्क विच तुसी किसे कम रही ही आ सक देव, वास्त विच तो अड़ी योगता दूजियां नू तो अड़ी को कलपना ते सोच दियां ही निर्धारत कीतियां हुंदियां हन। वेख्या गया है कि जेड़े पर संता नल कम कर दी हन। उनांदा वक्त जल्दी लंग जान दै। ये भी वेख्या गया है कि जे तुसी किसे काम विच निपन हो जाओगे तो कम दुजिया नू सिखोन दी उदारता उद्दम अति अमीरी तो अड़े विच आप मुहारे आजाएगे जिवे मां बच्चे नू पॉडियां चड़ना सिखोन दी है। जिना विच कुछ कम करन दी यूपता नहीं हुंदी उबैस कर दी हन। ओ ही देश तरम जां कौमा जियूदिया रिंदिया हन। जेडियां बदल दियां हालाता नाल बदलन दा उद्दम कर दिया हन। जेडियां कौमा जियां नहीं कर सक दियां ओ वैर इखलाकी समझाते कर दिया हन। उनां तू žिंदगी दाउधेश गौाच जनद है, ती उना दी केवल पिठ्छी विखाई दिनदी है। बिना निगरानी दे काम करनाल, दूजियां दे कैन तों बिना करम काम करनाल, जिनने पैसे मिलन उस नलूब दे रे काम करनाल, ना केवल साधे काम दी पदर सुदर दी है, सुगों साधी सोच, ते साधे अनबवदा पिडवी मोक्ला होंद है. जिस काम विट तुसी ताक हो, उस काम विट दूजयानू ताक करो, तो अड़ी ताकत वाद जाएगी जदों असी दूजयानू कुछ सिखों देयां, तांसी आप भी सिख देयां अध्यापक जान देहान के उनानू उस पुस्तक देही डूंगे अर्थां दी समझ पैंदी है, जड़ी उक लास विच पड़ाँ देहान वेख्या गया है के जदों कोई व्यक्ती नमा तरम तारन करदे, नमी था प्लॉट खरीद दे ज़ां ज्यान प्राप्ती दी किसी नमी ली थे पैंदा है, तांव दूजयान वी प्रेरत है दूजयान दे कमा विच नुक्स कड़न दी थां चंगेरा कामकार के उदारन स्थापत करन नाल दूजयान दे काम दी पदर्वी तो अड़ी तसली अनुसार हो जाएगी मनुख वेच चंगेरा बणदी चंगेरा कामा बणदी चंगेरा पिता अते चंगा दोस्त बणदी सुब्वाविक इच्छा होन दी है लोड चंगियान उदारना दी होन दी है चंगियां उदारना साड़े वेच उद्ध मते उत्षा उपजाओं दिया हन। जदों असी दुजयानू कुछ कहन देयां ता अपने कहेनू असी आप वी सुन देयां ते साड़े उत्वे अपनिया कईयां गलांदा परबाव वी पैन देयां। अपने अगू असी आपी हुन देयां। अपने दुश्मन वी असी आपी हुन देयां। अगू दो परकार दे हुन देयां। जेडे पहले ओ जेडे अपने आपनू साड़े उत्वे ठोस देयां ते दुजये ओ जिनानू असी आप जुन देयां। नेपोलियन ते लिंकन दोवेन जंग दे मेदांच गय सन, परुना दे उदेश वकरी सन. नेपोलियन दा उदेश आजाद कौमानू गुलाम बड़ोना सी, लिंकन दा उदेश गुलामानू अजाद करना सी. लिंकन विच होसला सी, नपोलियन विच बहादरी सी. होसला बहादरी नलो वकरी चीज है. बहादरी डर तो उपरु ठंदी स्थिती है, प्रंतु होसला चिरित्तर दी उस शक्ती अते आतमा दी उस अमीरी नू कैंदे हन, जेडी डर नू पच्छाननू पुरंत, मनुख नू खोल के अग्ये वदन ते अपने आदर्शानों अमली रूप देन दा उद्दम अते उत्षा देन दी है. तुसी जदों भी कोई उद्दम करोगे, तो अडी विरोत्ता होवेगी. यह याद रखना जरूरी है, कि जे तो अडी उद्दम दी पदर दर्मयानी है, ता ना तो अडी निंदा होएगी, ना ही परशंसा. जदों तो अडी उद्दम दी विरोत्ता होएगी, उद्दम किसे पासे तो परशंसा भी होएगी. उद्दम उद्दम होन करके विरोत्ता दा कारण बन दै, ते उद्दम उद्दम होन करके परशंसा दा कारण भी बन दै. संसार व तेल गड़ी दा लोकाने मुखाल उड़ाया सी, नमी फैशन दा मुड़ विच मुखाल उड़ाया जान दे, पर होली होली सारी उसनू अपना लेंदे हैं, लोकान दा सुबा है कि उहर नमी चीज नू शक दी नजर नलवेक दे हैं, पर जदू उना नू नमी चीज जा नमी उ उड़म विच विश्वास हो जए, ता ओ इना दी संगत विच खुश होंदे हैं, संसार दे सारे लोकानू उड़मी ते आलसी लोकान दियां, दो वनगियां चीज वंडिया जा सकते, ते ना नू पच्छानना बड़ा सौक है, लम्मी त्यारी तो बिना उड़म संभव नह होंदा, उड़म दी पहली शर्त चंगी निरोई सेत है, पामे सेत ही सब कुझ नहीं होंदी, पर सेत तो बिनाता सब कुझ भी कुझ नहीं होंदा, मेले कपड़े पाके असी स्वै प्रोसियत उत्षादा प्रगटावा नहीं कर सकते, कपड़े पामे के होजे भी होन, उना साफ होना लाजमी शर्त है, इवीं ए लाजमी शर्त है कि असी मनुखां विच दिल्चस्पी लगे, दिल्चस्पी ता सारे जीव जोंतुआं विच भी लेनी चाही दिये, अपनी काम विच दिल्चस्पी सड़ी, अपने आप विच दिल्चस्पी नू जगावेगी, ते द दिल्चस्पी मिलवर्तन दी पावना उप जाएगी। दिल्चस्पी मिलवर्तन दी पावना उप जाएगी। सो पवेखदी त्यारी वर्तमान विच्छी परखे जाएगी। सो चंगेरे पवेखदी कलपना भी उद्दम दाइक पक है। कलपना साड़े मान दा पतांग हुन दिये। सदारन विच्चों अस सधारन तानू उजागर करना कलपना है। तत किसे एक व्यक्ती नाल सबंदत हुन दा है। जदों के कलपना मानव जाती दा संजा अनुबव हुन दिये। कलपना साड़े दुनिया उते निर्बरता नू कटाउं दी है। यह ज़रूरी है क्योंके किसे वी खेतर विच दुजयां उते निर्बर रहके परसान नहीं होया जा सकता। साड़ियां बिमारियां ते साड़ियां गरीब बियांदा इलाज, साड़ा उद्दम ही हो सकता है। कलपना मनुख दी योगता है। अगलेरा विकास्ताई संभव होईगा जदों एक पीड़ी नीहां विच लग जाएगी। यह याद रखना जरूरी है, उद्दम दा कोई मौसम नहीं होंदा, उद्दम ना आध होंदै ना ही यंत। यह साड़े मन दी अवस्था है। जवी कहा गया कि सूरज उद्दम दा परतीक है, सूरज सदीवी है। हर समेट दुनिया दे किसे न किसे हिसे विच सुवेर हो रही हुंदी है, किसे न किसे हिसे विच त्रेल दे मोती बन रही हुंदी है। पल पल बदलना, विकास मई कुदरत दा सदीवी नेम है, कुदरत विच सब कुछ सैच सुबावकवा पर रिया है, साड़े जीवन विच वी इमें हुन दै, चात मारके वेखो, तो अड़े आले दुआले कई उदमी व्यक्ती होंगे, जड़े साबत कर दे हन, के पुनर व्यो है, हम दर्दी प्यार विचों जन्मदी है, जिस नालसी दुजे दा उनना दुख दर्द चुक लन्या, के बाकी दा चुकन विच, ओ सौक अन्बव करदा है, उदम दुजे नू पिछे छाट जान दा अमल नहीं, ए पिछे रह गया नू नाल रलाओं दी अमेरी है, ए प्र नाम इस्तरी नू प्रेमिका बणाओं दी दलेरी है, कई लोग के शिकायद कर दी हन, कि उनानू उद्दम विखोन दा अवसर नहीं मिलिया, तुसी अपने वर्तमान दियां पर स्थितियां बारे सोचो, तो अनू सपष्ट विखाई दैगा, कि हर किसे को बहुत कोज है, अंगतियाने उद्दम नाल से खलिया हुन दै, कि कि तु किन्ना मिल्दा है, वेख्या गया कि जदो बंदा ठक जान दै, ता उखड जान दै, बंदा ठक दै हुदोएं, जदो उसकोल नमे विचार, नमे अधार्षते, नमे उत्षार नहीं हुन दै, ठक्या होया व्यक्ती दूजया विच दोशकड़न लग पन्दै, दोशकड़न दिये आदत उस विचली असैन शीलता नवीन ता दी काट ते अन होंदा परमान होंदी है, नवीन होना कोई सौखा उद्दम नहीं, नमिया पुस्तकां पढ़ना भी सौखा उद्दम नहीं, काम करन दे नमे टांग तरीके लबना भी कोई सौखा नी होंदा, पर नवीन ता दे रा पै बिना अगलेरियां प्राप्तियां संभव नहीं हो सक दिया, नमिया समस्यामा, नमे विचारा, ते नमे उद्दमानाल ही हल होंदी है, खाई किसे भी परकार दी हुवी, उसनू टपनले उद्दम दी लो उचाता हुंदी है, पर टुकवां उद्दम नहीं हुंदा, अजय लोग अरांबता कई कारज कर दे हन, पर नेपरे कोई भी नहीं चाड़ दे, तुफान दा सामना अर दासा नाल नहीं, उद्दम नाल ही संभव हुंदे, व्यावी उद्दम तो बिना सफल नहीं हुंदे, वेख्या गया है के हर परकार दी प्राप्ती संभवता मेनत नाल हुंदी है, पर उपयोगी उद्दम नाल हुंदी है, जिनने उद्दशा नाल प्यार किता जन्द है, उनना ही उस्तियां याददान दा निग्व देरी हुंदे, पामें तो अड़ी प्रेम का किसी होर नल व व्यक्ती होंदे हम, पर टी सीधा बेरोही हुंदे, जिदे जीवन ने सादा विश्वास डूंगा ते विशाल किता हुंदे, अते सानू उद्दम दी जाग लाई हुंदे है, जदो असी सफलता दी कोडी चड़ देयां, तासी उस्ता आता पता पुछ देयां, ताके उस्त देहलीस ते अपनी कलगी सजा सकी, तानुवाद सरदार नरंदर्क पूर्दी पुस्तक, अंतर्चात दा लेक, आतम विश्वास जे तुसी विश्वास कर देओ के मी पवे, जरूर पहेगा, मी दा पैना तो अड़ी उड़ी कुते निर्बर करता है तो अड़ी सोच विच्चोही कुझ उपजेगा, जो कुझ तुसी बीजोगे, तो अड़ी विश्वासी, तो अड़ी आले द्वाले दा वातावर्ण सिर्ज देहन जीवन धे संसार दा सोना होना तो अड़े विश्वास होते तो अड़े प्रोसे होते तो अड़े द्रिष्टी कोण उते निर्भर करदा है श्यानप नाणों द्रिष्टी कोण वो देरे महत्ता पुर्ण हों दै जेल दियां सीखाँ पिछेखलो तियां. कोठडी दी चछत जासमान दोवेखे जा सकती हैं. ये टो अडे द्रिष्टी कोनुत्ये निर्बर करदा है के तुसी चछत वेख दिऊ जासमान. साढ़ा जीवन साढ़े द्रिष्टी कोन दा ही परकाश है. अपने द्रिष्टी कोन नू बदल के असी यथारत दा रूप बदल सक दियां हने रिनू परकाश विच बदल सक दियां लोकां विच अंतर उना दे विश्वास सांकारन ही हुंदा है ए अंतर बहुत थोड़ा ही हुंदा है पर वड़ी गाले हुंदी है कि किसे दे विश्वास हां पक्खी हन जा ना पक्खी बाकी साब अंतर इस मुक अंतर दी अदीन विचर दी हन अपने विश्वास सांत या दर्शानू त्यागन कारन ही मनुख बद्धा हुंदा है याद रखन वाली गली है कि यसी उनना ही खोश हो सकदीयां जिन्ना खोश होन दी साड़े विच हिम्मत है योगता है, समरथा है जिंदगी नूँ चिंतामा ते फिकरां दी हवाले नी किता जा सकदा जिंदगी बिमारियां दी लेखे नी लाई जा सकदी उत्षा नाल हार नू जित्विच बदलिया जा सकते जेत उसी बिमार हो ता अपने ठीक होन दी एक तरीख मिथल लो उस उपरंत बिमार होन तो इनकार कार देवो इमें करके ता वेखो अतीत दे काले पर चाविया नाल पविखदा सूरज नहीं वेख्या जा सकता पुलना नहीं चाईदा के साड़े कल दी नुहार साड़े विश्वासां ते शंक्यां ते निर्बर कर दी है एवी याद रखना चाईदा के सफलता खुशी अते संतोख किसी मनजिल दा ना नहीं ए यात्रा दे टांग हन उस सारू द्रिष्टी को नाल ही उस सारू सोच उपजदी है उस सारी उस सारू सोच नाल ही संभव हुंदी है निर्संदे जीवन संक्ता ते दुच्चितियानल उदड़े हुया है फिकरां विच किर्या हुया है पर सद्धा अनुबव दस्त है के फिकर ते दुच्चितियां कल्पना दी दुरवर्तों विच्चों जन्म दिया हन ये स्वैप प्रोसेदी अन होंद दियां अलामता हन। उस सारू सोच वड़ा इक व्यक्तिवी बोगिनती हुंदा है। तो अड़ी अकल नहीं, तो अड़े विश्वास, तो अड़े जीवन दी हद मिथदे हन। अपनी सोच ते अपने विश्वासानू निर्दारत करन वाले तुसी आप ही हो। कई स्थित्या जेग्या हुंद यहान। जिना विच कोई भी फैसला पूरी तरा संतोख जनक नहीं हुंदा। परिस्तार्थ ए नहीं के कोई फैसला किताई ना जावे। जीवन विच बहुत क जो कुझ संभव हुंदाई पर जो कुझ संभव हुंदाई ओ केड़े पासियों काट़े। रब भी हनेरेणू सूरज सामने नहीं लिया सकदा। रबदियां भी सी मावा हन। मनुख दियां केवना हूं। लोड तां सी मामा दे अंदर छुपियां हुयां संभावना नू वेक्षन दी है। तुसी आप इमानदर बन जाओ, तद दुनिया विच्चों एक बेईमान कट जाएगा। एत्वडीक महान प्राप्ती होवेगी। हर किसे दी शिकायत है के उस दी योगता दा मुल नहीं प्या। तुसी अपना मुल पुणां किस तो चौन देओ। जिनना तो तुसी अपना मुल पुणां चन्दियो, उनना दा तुसी की मुल पारेयो। हर किसे दी शिकायत है क्यों वक्त तो पहल नहीं बुढ़ा हो गया है। दसो ता सही, बुढ़े होनदा ठीक वक्त केड़ा है। हर कोई कह रहा है के तानदी काणी वंड होई है। तानदी ठीक वंड केड़ी है। जे देश दी सारी दौलत सब विच बराबर वंड दती जाए। ता हिसाब लओ, हर किसे दे हिसे किन्ना तानाएगा। जदो सब कोड बराबर ताना जाएगा, ता काम कौन करेगा। कुछ कंटियां विची स्थिती पहले वड़ी क्यों नहीं हो जाएगी। मस्करे अंदरों बड़े उदास हों देहन। वास्त विच वो इसली हस देरन देहन के किदरे उनादा रोण ना निकल जाए। जीवन दा एवी एक टंग है। जदों तुसी उदास हो जाओ, ता किसी हस्पताल दा एक फेरा मारू, तो अड़े मन दी हालत बदल जाएगी। कोई वी स्थिती महत्त पूरण नहीं होंदे। उस प्रती तो अड़े द्रिष्टी कोण महत्त पूरण होंदे। स्थितीयां होते तो अड़े काबू नहीं होंदा। परोनवल द्रिष्टी कोण होते तो अड़े काबू होंदे। असी हवा दा रुख तब नहीं बदल सकते। पर असी अपने बाद बानानूं नमीं भियोंत क कीते। हर मुश्किल दे अद विच अवसर चुपया हुन्द है हर मुश्किल दे अद तों अवसर शुरू हुन्द है अजोका युग उदास दे मायू सोन दा युग नहीं चंगा बनन दियां मानव जाती दियां सेवा करन दियां जिनियां संभाव नमा अ जोके युगविच उनिया पहले किसे वी युगविच प्रापत नहीं संदthen निर्संदे मनुक वेच जिन्नी गरावट अजोके युगविच दिखाई दे रही है उनने पहले किसे युगविच नहीं वेखी गई पर वेखना ता एह है के तुसी पहाड नू चड़न दी द्रिष्टी नल वेख दियो के डिगण दे डर नल, तुसी समुंदर नू तैरन दी संभावना नल वेख दियो जा डुब जान दी चिंता नल, तुसी इमत्यान वेच पास हून दी आस नल बैठ दियो, जा फेल हून द संसे नल, तो हड़े वेच उत्षा ते होसला तो अड़े यतना नल ही जागेगा, खुर्शाली वांग उत्षावी मानदी एक अवस्था है, कोई वी समस्या उस सारू सोच समने लम्मे अर्षे तक नई टेक सक दी, सब तो वड़ी लोर अपनी सोच नू, अपनी दुनिया उस सारू सोच ले तड़ परही है, मनुखी मन वे चुपजणवाली हर कल्बना साकार कीती जा सकदी है, जे साड़े हत, साड़ी कल्बना दा साथ देन हर किसे दी जिन्दगी वेच अकसर कुछ अजिया वापरत है के जीवन दा रंग टंग बदल जन्दगी एक मोड कट दी है व्या किदरी हुन्दा हुन्दा किदरी होर हो जन्दे है कोई कामतं दा लबदया लबदया मनुक किसे होरी खेतर विच जा पॉंच दे एक एवल तो अड़ी नाली नी वापरिया हर किसे नाल वापर दे जे तुसी किसे दी मदद उठीक रहे हो जांग जेडा व्यक्ति तो अड़ी मदद कर सकते ता उस व्यक्ति दा मैं तोनू पता उसनों तुसी सोख्याई मिल सकते हो अपने का अर्दे शीशे विच विखना उत तोन वो विखाई दैगा तो अड़ी मदद तो अड़ी वलों शीशे सामने कलो selective शीशे विच्छो दिखाई दिन दा व्यक्ति ही कर सकता है ओही करेगा दुनिया दा होर कोई व्यक्ति तो अ अड़ी सफलता वेच केवल उसनू कुछ दिल्चस पी है। उसनू वेखो। उस वेच जडियां काटां तो अनू विखाई देनू। उन्हानू दूर करू। तो अड़े विच सुधार्व अपरेगा। राये चंगी हो जाएगी। उस दियां गलतियांनू मौफ कर देना ताके वो जीवन दे सफर नू नमे सिर्यों शुरू कर सके। उनू केना मौफ करन दे दलेरे उपजावे। इस नाल उसते मन दी खोशाली ते अमेरी वदेगी। उसनू दसना के वो किसे उच्चे निशाने नू अपनाई जित्थे सफलता ते सफलता विचकार पेद मुख जानद है। उसनू समझोना के वो दिन दी कुझी नाल रात दे जंदरे खोले। उसनू कैना के वो गुर्द्वारे विचली अर्दास वांग हो निबडे। जेस्ता एक एक अखर पहला जीवया गया है। उ उस उत्ते टुर के किसे नमी मंजिल ते नहीं पहुंचिया जा सकदा। उनू समझाना के किसे दी बुराई पर सनता नाल ना सुनों ते सिद्धा टुरन वाणया नाल टेड़ा ना टुरो। करम करन नाल वी पामे उसनू पर सनता ना मिले पर उसनू पताई होएगा के करम तो बिना पर सनता दे कोई अर्थ नहीं हों देगा। छोटा पन ते अदूरा पन आधनिक युगदाईक रोग है। जिस विच ए रोग होवे उस विच आतम बल नहीं उपजदा। वड़े जहाज डूंगे पाणिया विच ही उतर दे हन। छोटे लोकां दी एक कोशिश उ वि उनिन जान देग के जो हो रहा है उस दा होना वी उसनू मुल्वान बना रहा है। वड़े राध्यां तो बिना विशाल दृष्टी तो बिना उचचिया सोचा तो बिना ना वड़्या होया जासकते है नाई विशाल नाई उच्च्या कोई वी काम करन्दा जेडा टंग तुसी जान देओ, उस नालो चंगेरा टंग वी है, उसनों लबो किसे ने किया कि जिना मुसीपतां तो उसी डर देयां, वो मुसीपतां का टीवा पर दियां है जे गौनल वेखिये ता पता लगेगा के दुनिया उस सारू सोच वाले व्यक्तियां कारण ही चल रही है, उत्षा दीवी लाग हुंदी है एस तो पहला के ये लाग तो अनू लगे, तुसी ये लाग दूजियानू लगा देओ कुज पन्चियां ते जानवरां वेच दूजया नणू वदे रे उत्षा हुंदै ते आननल वेख्णा के वग विच अग्गे रहन वली गौ, हर रोज अग्गे रहेगी जिनाने कबूतर जा होर पंची पाले हुंदे हन वो जान दे हुंदे हन कि अग्गे रैन वला कबूतर हर उडान विच अग्गे रैन दै तो अड़े मूदे कोने दसन गे कि तुसी पर सन हो जावदास सुहावने द्रिश वेख दियां अजे तक किसे दियां खाने थकियां सूरजवल वेख दियां सानू परच्छामी नहीं दिस्दे तो अड़े सुपने तो अड़ेयां संबावनावा हन इनां दा साच होना जा ना होना तो अड़े उत्दे निर्बर करता है आतम वेशुआस लम्मी उड़ीक दा सिटटा होना है सफैदेयानू बिजणवले टालियां दियां आसान नालो उड़ीक सानू बहुत कुझ सिखों दी है सानू बहुत कुझ दिन दी है उड़ीक सड़ा कुमंड तूड़ दी है ये उमीद दा रुमान सिर्ज दी है, निराशा दा यतार्त साडे सनमुख कर दी है, आशा दे निराशा दे विचकार सोग बैठा है, हर उडीक दे केंदर विच मनुख है, उज ता उडीक करनी सोखी नहीं हुंदी, पर जे उडीक करनी सिख जाओ, उसले कुछ भी उखा नही आवना उजाकर नहीं हुंदी, उडीक सानू दूजयन यां काटानू सविकार करन्दा सिलिक का सिख ओंदी है, असी किसे नू उदों तक खुल के प्यार नहीं कर दे, जदों तक सानूए निस्चानी हो जान्दा, कि उसा डीव डीक करेगी, उसा डीव डीक करेगा, बिना फर्ज निबाई स्वेप प्रोसेदी आस करनी निर्मूल है, फर्ज निबाई बिना सुख दी आसवी निर्मूल है, फर्ज ओ संकल्प है जिस दी चर्चा नहीं हो सक दी, चर्चा सदाई फर्ज ना निबाण दी हुंदी है, सेत दी कोई चर्चा संभव नहीं, चर्चा बिमारी दी ही हो सकती है, ज्ञान दी चर्चा नहीं हो सकती, ज्ञानता चोड़ी ही पुआया जा सकता है, चर्चा अज्ञानता दी ही हो सकती है, स्वैपरुसा परम तंद्रुस्त ऐसास दा ना है, डरते चिंता इस गल्दी गवाई हन के तुसी गल्टो, चेतन होके ओखे रहां ते पैना ही तपस्या है जो में उच्चा बोलन वालयानू लैबरेरी वेच अनंद प्राप्ती दी छत त्याग देनी चाई दी है उमें ही जडे सोखियां जित्तां दी आदिहन ओ आतंबल जान स्वैपरो से जान सर्वत दे पले दे मिठे पाणियां दे चश्मियां दी आस ना लौन मनुख दा रुहानी अन्बव उस दे करम उस दे कर्मा दे खेतरफल तो वड़ा नहीं हो सकदा जो हनेरे विच रन्द है उस दे सुबा विच हनेरा हुन्दा है जदो सरीर रोगी हुए दा निरसंदे सारा त्यान सरीर ही मंगलन्द है सचता ही है कि उना दा सरीर ही रोगी हुन्द है जिना दा सारा त्यान ही सरीर वल हुन्द है सड़ा सरीब इस संसारविच सड़े हून दा वसीला है, असी सरीर राही इस संसारविच विचर दे हाँ, सरीर लई नहीं, नलके राही पानी आउदा है, नलके विचो नहीं, आतम बलवड़ा व्यक्ती सरीर दास नहीं हुंदा उस दी टेक किदरी होर हुंदी है ओ जान दै के महान ग्यान नू महान तीरज तो बिना अनन्त नू अनन्त तीरज तो बिना प्रापत करना असंभव है तीरज नाल सब चीजां समा पाके सौखियां हो जन्दी है स्वै प्रोसे तो विर्वे व्यक्ती अक्सर अपने तो हेठां दा साथ लबन लग पेंदी है उना नू नहीं पता के जेडे सुख दी इच्छा नाल सन्यास लन्दी है उद्दुखी हुंदी है अग्यानियां दा जीवन इक दुझे दे अग्यान दे आसरेक लोता हुंदे संसार विच जिन्ने पाप हो रहे हन उना ले असीवी जम्यवार हां स्वै प्रोसा होना ही क्रांती कारी होना है क्योंके स्वै प्रोसा मनुख दे पले हित ही वर्त्या जा सकता है इस दी दुरवर्तों संभव नहीं हुंदी, दुरवर्तों ताके वल डरते पैदी ही किती जा सकती है, वेख्या गया है कि विशेश लगाओ, जां विशेश चुकाओ, सदारन चीजनू भी विशेश बना दन्दा है, प्यार देखे तरविच इस असूल दा अमली पक तुसी स जे ही वेख सकते हो, बहुते लोकांदा ही विचार होंदा है, कि सानू आतम बाल जान स्वैपरों से नू परगटाओं दे अवसर नहीं मिल दे, मेरा उत्तर है, कि जे तुसी अवसर मिलन दी उडीक करोगे, ता ये अवसर कदी भी नहीं मिलेगा, तुसी जित्थे भी अपने आले द्वाले नू बदल सकते हो, अपने आप तो शुरू करो, तो अडी अपने बारे की राए है, कि तुसी उस राए नल संतुष्ट हो, कि तुसी इस राए नू चंगिरी बनानी सकते, सच ता ही है, कि जोक्य यूग वेच मनुखी ऐसास दा काल पिया होया है, ते सब्तों वड़ा सुरूत तो अड़ा अपना कम है, जेड़ी अपने कम तो पगोड़े होई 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 हन, ओन ना किसी मन्जिल ते अपड़ दे हन, ते ना ही किसी नल डूंगा रिष्टा उसार सकते हन, जे तु आनू कदे कोई मुसीबत पवे, तां सहयोग लई, हाल किसे सब तो वद रुजे होई बंदे कोल जाना, ओही तो अड़ी मदद कर सकेगा, उस कोल ही तो अड़ी समस्या सुननते हाल सुजो जौनले समा होईगा, किसे विल अड़ कोल ना जाना, क्योकि उस कोल समा नहीं होईगा, जदों तुसी अपने निर्दारत काम वेच ना के बल तुसी अपनियां समस्यामा सुल जाओगे, सो गो दूजियां दी मदद करन लई वी तो अड़ी विट समा ते समरथा दोमें उपज पैन गिया, तुसी तंग गलियां मिचो निकल के, जिन्दगी दी जर्नेली सड़कते आ जाओगे, मनुख दा बली हत हर चीज वेच जान पादन दै, मन दे बुहे बारियां, नमे विचारां, संकल्पां, ते विश्वासां लेई खोलन तो बिना, जिन्दगी वेच नमे चा नहीं परे जा सकते, जे कर संसार साड़ी नेकी लेई सानू कुझ नहीं दिन्दा, ते ए समझना जरूरी है कि असी पूरी तरह नेक नहीं हाँ, दुनिया कदे भी गल्त नहीं तोल दी, ये परख्या होया सच है कि संसार तो अड़े विच ताहीं विश्वास प्रक्टाएगा, जे तो अड़ा अपने आप विच विश्वास है, इस बंद विच संसार नू तो खार नहीं दिता जा सकता, दुनिया आतम विश्वास ते कुमांड विच लांतर खोब जान दिये, कुमांड ते आतम विश्वास विच कार बुनियादी अंतर है, आतम विश्वास तो अड़े ज्ञान ते कीते कार जान ते निबाई कर्तवां विच उन उपजदा है, जदो के कुमांड उनाई च्छ अपने यतना नाल तो अनू लब लेंदे हन। ते तो अनू जान जन दे हन। ते तो अड़े पैरुकार बणन विच खुशी अनबव कर दे हन। ज्यान विहुना ते दिशाहीन आतम विश्वास किसे लेखे नहीं लगदा। कोरसान यां के तबां ज्यान प्राप्ती दी जाग ही लोंदिया हन। उना नू ही ज्यान समझ लेना पुल है। अपने आपुते विश्वास करो। संसार नू अपनिया व्योंता ना दसो। उना नू अमल चले आओ। दुनिया तो अनू लब लेगी। के में भी लबबे तो अनू लब लेगी। अपने परसूत पीड़ा दियां कहाणियां इना सुनाई जाओ। जिना नतीजिया नू तुसे जनम दिता है। ओ कि थे हैं। तानू बाद। सरदार नरंदर सिंग कपूर दीपुस्तक अंतर चात दा अगला लेख है। लगन कर दी रास सबे मुश्कला। निर्संदे गलतियां नाल मनुक सिखदा है। परेदार थे नहीं क्यों जीवन पर गलतियां करदा रहे। ते कहें मैं ता सिख रहें। निर्संदे कुछ करंदी कला, कुछ कीतियां ही आउंदी है। इसे करके कैन दे हन कि कुझ नहीं करोगे तो कुझ नहीं बढ़ोगे। कम तो बिना ज्ञान बोज है। जे उदेश शुब ना होवे ता ज्ञान भी पाप होने बढ़दा है। साड़ी युग दे लखा लोक ज्ञान दी कैद पुग्द रही हन। वेख्या गया है कि सब्तों वड़ी परशंसा ओ काम करन चुन्दी है जिस बारे लोक कैन तुसी ये नहीं कर सकते। चंगे काम दी पछानी ये है कि जदों कोई चंगा काम हो जन्द है ता ओदे अनेका दावेदार पैदा हो जन्द है। गयानी यसी सारें पर अंतर गयान दा नहीं होंदा, कम दा होंदाय। अपनी कोशिश विच पूरे दा पूरा कौन सफल हुन्दा है। लगन वाले मनुख दाउदेश सफल हुना नहीं हुन्दा। अपनी काम विच्चों मिलन वाली मौज मानना हुन्दा। ओस जिंदगी तो लेंदा काट है पर दिंदाव दे रहे है। वेल विच्चों कुछ न अपने आपनू पर्या पर्यान बव कर दिये क्योंके उसनू अन्तांदे रुजे वियां दी अमीरी मिल जानती है। कामनू ठीक कर सकता है जिस विचो दा प्रोसा हुंदा है। लगन नाल उत्तम दर्जे दा काम करन लाग पेंदे है। तो उसते थल्ले दर्जे दा काम दूजे लोक आप मुहारे साम लेंदे है। जदों कोई एक व्यक्ती उन्ती कर दा है तो उदा आला द्वाला उसता परिवार उसता महला उदा शेर अते देश सारे उन्ती कर दा है। बहुते लोक काम नू अपने उत्ते ठोसी होई मजबूरी समय दे हैं। अजय लोक कांदे नायों देश शुब हुन दे हैं। नायों न दियां प्राप्तियां किसे लेखे लग दिया हैं। जदों तरम दिल विच्चों यलावतन होके केवल मथाटे कर लेग गुड़ियां ते कुणियां चावस्द हैं। ता जहे वातावर्न वेच लोक केवल अपने आपले जियों लग पेंदी हैं। ते अजया कर दियां वो अपने आप जुगे होके रह जांदी हैं। क्योंकि ओ केवल पैसे वास्ते काम कर दे हैं। सो काम दे बदले उनानू काम दी तसली नहीं मिल दी। लालच परी पठकन ही मिल दी हैं। अजया इस समया विच पामे पदार्थक परवर्तन वपरद हैं। पर सब्यता निग गर दी हैं। सब्यता ओधों खत्रेज बेजान दी हैं। बुद्धियोंनी संकुचित हुं। संसार विच लगन दे पक्षों तेन परकार दे लोग हन। इंजण वर्गी, डब्यां वर्गी ते ब्रेकां वर्गी। इना तिन्नादी लगन ते लगन दी दिशा वकरी परकारदी हुंदी हैं, इना दा विकास वी वकरी परकारदा हुंदैं, जित्थे लगन सुची नहीं हुंदी उथे चलाकी दाराज हुंदैं, चलाकी नल कदी वी कोई महान ते महत्तपूरन काम नहीं किता जा सक्दा, खोट क्योंकि अजयी काम विच चलाकी लापरवायते गैर जिम्मेवरी दा आजाना सुबावक है, इसे करके सहकारता लेरां सफल नहीं हुन दिया। ए याद रखना जरूरी है के लगन नाल काम पामे कोई व्यक्ती इकल्यां करदा है, पर उस विच अनेका लोकां दा अच्चेत योगदानवाश हुन दा है। कामदे पक्खों कोई वी मनुखी कल्ला नहीं हुन दा, किसे ने उसनों कोई विचार दिता है, किसे ने कोई उदारंदसी हुन दिया, किसे ने कोई राव विखाया हुन दै, इमीं चंगाते उत्तम साहित किसे इक लेखक दी प्राप्ती नहीं हुन दा, ओ रचना लिखी ब अनुभव लिश्कोर मारद है इसे करके कई वरी किसे लेखक दी रचना विच कई अजय विचारते संकलप आप मुहारे आजान दे हन जिना बारे वो आप वी सुचेत नहीं हुंदा इस रोश्नी विच वेखिया लगन समुची मानव जाती नल एक सुरहून वाला उपराला है ए बूंद तो समुदर बन जानदा अनुभव है समुदर बहुत वड़ा है पर आकाश समुदर तो भी वड़ा है पर आकाश तो भी वड़ी है मनुखदी कलपना लगन विच सुजी नालोवी वड़ा रोल कल्पनादा हुंदा है। लगन वाला व्यक्ति अपने कमा नाल ही अपने आपनों बौग गिनत करदा है। असूल इनसान दी बुनियाध हन इसे करके केंदे हन इनसाफ होन देवो पामियाकाश डिग भई। असूल वाले व्यक्ति लेई साच के देना ही उदी मखाल करंदा तरीका हुंदा है। असूल वाले बंदे रुकावटानाल रुक्यानी करदे सुगोना दा वेग होर वाद जान्दा है। असूल होने मनुख्य चरित्तर दा एक गुण है। गुण सब थामाते अपना मान करवालें दे। असूल दी अनहोंद कुमांड सिर्जदी है अते कुमांड विच व्यक्ती फुलदा है, फैलदा नहीं। हैरानी दी गाल है के लोक अपने जीवननु लम्मादा करना चौंदे हन। पर उसनु असूलां उते उसारना नहीं चौंदे। मौत तो पहलां कोई शहीद अमर नहीं हुन्दा। लोकां विच शहीद होन दी अभिलाशा नहीं हुन्दे, पर अमर होनां चौंदे हन। बहुती लोक काम करन तो बिना ही सफल होनां चौंदे हन। इमें ही बहुती लोक स्वर्गता जानां चौंदे हन। पर मरन लई त्यार नहीं हुन दे। वेख्या गया के जदों कोई व्यक्ति अपनी पसांद दे काम वेच रुज्जा होवे ता ना केवल उस काम वी नहीं निबढ़दा ते उस काम दी पदर वी उच्ची नहीं होंदे। अक्सर वेख्या गया है के जड़ा काम सानू निर्बादी मजबूरियदी इन करना पए उन नीरस हो जान दे। अदे आपक जान दे हन के बढ़ियां दिल्चस पुस्त कान जदों सिलेबस वीच लग जान दिया हन तो वी बढ़ियां नीरस होने बढ़ दिया हन। हर इक व्यक्ती अपने कम वीच ली दिल्चस्पी दे अनुपात वीची लायक जान लायक सुस्त जान चुस्त तते फुर्तीला जां कमजोर हुन दे। लगन वास्त वीच अपने कम वीच दिल्चस्पी दाही दुज्ञा ना है। लगन अते दिल्चस्पी नल किता कम सौखा हो जान दै। कई वरी किसे दुकान उत्ते असी कोई चीज खरीदनी नहीं हुंदे, पर दुकान दार दी लगन सानु खरीदन ले मजबूर करदन दे हैं। दुज्य दी आस नलों वद प्यार करना, प्यार दे सुमुच्य अन्भवदाधार है। प्यार दे प्यार करना, प्यार दे सुमुच्य अन्भवदाधार है। प्यार दे खेतर वेच इस्तरी दी सरदारी है पुर्ष इस खेतर वेच इस्तरी दे बराबर नहीं तुल सकदा विख्या गया कि इस्तरी के पुर्ष थोड़ा प्यार कर दे हन पर कर दे कई बार हन पर इस्तरी बहुत प्यार कर दे है पर बार बार नहीं कर दे इस्त्री जदों अपने दिल दे महमान लई अपने प्यार दियां पिनियां बढ़ाउंदी है ताउं अपनियां पाव नमादा जोड़ेया सारा के ओएना विच पादेंदी है प्रेमी दे बेदावा लिख जान मगरूं भी इस्त्री उसनों उडीक दी रहनदी है इसलिए है क्योंके इस्त्री सदाई वदेरे लगनवाली ते वदेरे आसवंद हुंदी है सो वदेदाई नेम लगनदी नहीं है दूजेदी आसनालों वद काम करना संभवी योदों हुंद है जोदों सानू लगनदी जाग लग जाए वेख्या गया के जड़े कामसी अपनी मर्जी नल करना चौन देयां उस बारे जानुआं ते परिवार्दे जियां आधी राये साधी राये दे विरुद्ध हुन देया ओसानू चट पड़ते वत्तो वद कमोनले प्रेर देहन जड़ों के असी काम विच्चों मिलन वाली वत्तो वत्त सल्ली वाल रुचित हुन देया अपने मन पसान्दे काम विच्च रुकावटा ओन गियां ते रुकावटा पायान जान गियां मुड़ वेच मायक लाब ना होन दे बराबर हुएगा पर लम्मे अर्से थी जड़ों मायक लाब नू फैला के वेखांगे ता मायक लाब भी काट नहीं होएगा जड़ों के मन पसान्दे काम विच्चों मिलन वाली खुशी वद्धू होईगी मन पसान्दे काम दी पदर लगन कारन सदा उच्ची हुन दी है जे तुसी अपनी मन पसान्दा काम करना चोंदेओ ता मुड वेच कुझ साक्स बंदी जरूर निराश होँगी साड़े प्यारे नानक दे पितावी अपने पुत्तर तो सदा निराश दे परेशानी रैसन जदों कोई व्यक्ती सफल हो जान्दे ता सारी विरोधी सह योगी बन जान्दे हन अते तो अड़े मुड दे विरोधी तो अड़े सब्तों वड़े परशंसक हो निबढ़ दे हन सफलता समस्यावानू मौक्यांच बदलन दा हुनर सिखा देंदी है जदों तुसी परसेद हो जान्दे हो तो तो अड़ी रफ्तार्व दौनले लोग आपी राचाड़ दन्दे हन तुसी वेख्या होएगा के व्याविट लाडाते दुलन जिद्रों लंगन लोग राचाड़ दन्दे हन एसले हुन्द है क्योंकि उना दी सफल्ता विट कोई शाकनी रह गया हुन्दा ट्रैफिक वले सिपाई वी दुलन दा चूड़ा वेख्ये उदे खाबंदा चलाननी कर दे सफल्ता दी हर थां परशंसा हुन्दी है सफल्ता साड्य विट स्वै विश्वास सिर्ज दी है अपनी मन पसांदे कामदे मुड़ विच कई असफल्ता वांदा सामना करना पैंदा है याद रखना चाहिद है क्योंकि कोई वी सफल्व्यक्ती पहली वारी सफल नहीं होया हुन्दा हर इक सफल्व्यक्ती नू अनिक कां हारां विचों लंगड़ां पैंदा है हौसला हारां विचों पुझदा है ते ए असफल्ता वेले ही काम होंदा है हार ते असफल्ता त्वड़ी लगंदा इम्तिहान है कोई वी कामपा में मुफ्ती क्यों ना कीता गया होवे अजाई नहीं जानदा मुफ्त विच कीते काम साड़ी साख वदाउं देहन जेडा व्यक्ती मिलन वाले पैसिया नालों वदेरे काम करदा है उसनू लाब वी वदेरे प्रापत हुनदा है उसकोल गाकांदी पीड लग जाएगी अजाई मनुखनू वेखणवास थे दूरों दूरों लोक आणगे कुद्रत विच्विये ही नेमकारजशील है तर्ती बीज लेके द्रक्त देन्दी है गुठली लेके अंब मोड़ दी है जेडी बांते हथ असीं वो देरे वर्त देया ओही बांते हथ केवल वो देरे कम ही नहीं कर दे चंगेरा कम भी कर दे हन चंगे मालक नाल, चंगे अवसर नाल, चंगे पती आद नालता हर कोई गुजारा कर सकता है तो अड़ी योगता इस गल विच्चे के पैड़े व्यक्ती दा काम भी तुसी पूरी लगन नाल करो ते रब उते करजा चाड़ देओ शक्ती विरोधी हालता विच्छ विच्रन नाल ही उपजेगी शक्ती शाली द्रख्तो हुन्दै जड़ा इकला खलोता हनेरियां ते तुफानानों सद्धा दन्दै अजय द्रख्त वेच तुफाननी संजम हुन्दै हर तुफान उसनों उखाडन दे लड़ाई लड़दै जदों के उँ हर तुफान विच्चों वदेरे शक्तिशाली होके निकल दा है माप्यांदा फर्ज है कि उँ अपनी संतान नू जिंदगी दी पहली कतार विच बैठन दा सैज हुनर सिखोन अध्यापकांदा करतव है कि उँ अपनी विद्यार्थियानू सिखोन के जदों सारे ठाक जान ताव योना विच कुझ होर कदम होर चलन दी हिम्मत होने चाई दिया साड़ा सारे आंदा इसांजातर मैं के ऐसी अगली पीडी नू मिलन वाली उजरत दे मुकाबले पद्द रते गिंती दे पक्खों वो देरे काम करन दे जाच सिखाई जदों कामा चंगा होवे ता मालका पे चंगा हो जान दे है जदों संतान लाइक होवे ता मापे स्याने हो जान दे हन आले द्वाले चात मार के वेखो तो अनू जानन वीच देर नहीं लगेगी के कुझी लोग सफल क्यों हो रही हन अते बहुते असफली क्यों होई जा रहे हन। कामे दी आस नालो उसनू वदेरे तनखा देन दा असूल वी मालक दी सफलता दा पेथ हो निबढ़दा है। कामे नू दी आस नालो वद तनखा देके मालक अपना मुनाफा सेज्जे ही वदा सकदे हन। जेडियां कमपनियां वद तनखा हन दिन दिया हन। ओही वदेरे मनाफा कमोंदिया हन। अजय कामे जित्थेवी होनगे वो मालक दी आस नालो वदेरे जिम्मे वारियां दा बोज अपे चुकलेंगे। इस असूल दियां उदारना देनियां तो अड़ी अकल उत्ते शक करनवाली गल होएगी। कोई वी व्यक्ती दूजियां दे सहयोग तो बिना ना अग्गे जा सकदे ना उपर उट सकदे। जिनना कोई वड़ा आगू हुन दे उसनो उन्नेवदेरे लोकां दे सहयोग दे लोड हुन दे है। दूजियां ते दोश लौन दी आदत कारण असी योना दे सहयोग तो विर्वे रह जन दे हैं। दोश लौना परशंसा करन नड़ों सौखा काम है। परशंसा करन दी शक्ती जिन्दगी दे तजर्बे विच्चों उपजदी है। जिन्दगी दा तजर्बा जिन्दगी विच्चों ही प्रापत होएगा। इसनो खरीद्या नहीं जा सकदा। चिरित्तर दा निर्मान इमान दारते लगन परी मेनत विच्चों ही हुएगा मेनत दा असली फाल तान नहीं ज्यान ते चिरित्तर हन जिना विच मेनत परी लगन दा गुण नहीं हुंदा वो सफरता करदे हन परोनादी यात्रावली सडक गोल हुंदिये अजय व्यक्ती तन वले गरीब हुन्दे हन, संसार दा कोई वी महापुर्ष लखपती नई सी, लगन पर्या कम सनु अजाद कर दे, कलाकार कार खने दारा नलू वदेरे अजाद हुन्दे हन, जिमें वरंडा कमरे नलू वदेरे अजाद हुन्दे, बौता तन वी इक अल वंदेरे अजाद है, जिस कारण मैसूस करन दी योकता जादी रन दी है, लगन वाली व्यक्ती दा कोई मुल्क ने हन्द, वो समूच्ची मानव जाती दास सरमाया हुन्द, कलाकार दा देश उ नहीं हन्य जित्थे ओ रन दे, सुगों ओ हन्या हन्य जित्थे उस दी पले मनुख बढ़ना ही काफी नहीं, कम दे आत्मी बढ़ना चाईद है, केवल कम ही साधी पचान नहीं होना चाईदा, उस्विच लगंदी, सुगंदी वी होनी चाईदी है, तानुवात. सरदार, नरंदर सिंग कपूर दी पुस्तक, अंतर चात दा लेक है, खुंडियां तलवारां, अते तिखियां टालां, जेडी कुछ केंदे करदे हन, उनानुँ बोलां को बोला नियां, कई पीडियां ती हनेरियां गळियां विच्चों लंगणां पेंदे, संसार दिये रीत है के हर परकार दे परिवर्तन नुँ तों तानाल रोकन दा उप्राला करता है, फेर वी जे परिवर्तन सारियां रुकाफटां दे बावजूद वापर रहे हन, ता कारणी है के समुच्ची स्थिती परिवर्तन दे पक विच है, अजोका मनुख परिवर्तन दी देहलीस दे खलोता है, ना उसनु लारे रोक सकदे हन, ना उसनु परम परमा सकदे हन, ओ हर रुकावट नु लम्मी छाल नाल लंग जावेगा, संसार दा सारा कुझ औस्त व्यक्तियां लई है, महान व्यक्तियां नु देन वास्ते संसार कुझ वी नहीं, इसे कारण महान व्यक्ति संसार तों कुझ प्रापत नहीं कर दे, पर उ सब कुझ संसार नु दे देन दे हन, कई वार महान व्यक्तियां कोल देनली वदेरे हुन्दे जद के संसार कोल प्रापत करन दी समरथा काट हुन्दी है महान व्यक्ति उदेशा देन जियोंदे हन जदों के आस्त व्यक्ति इच्छामा देन जियोंदे हन महान व्यक्तियां दा सुबा हुन दे कि हर चीज नू उच्चा चुकना चौन दे हन। जदों के ओस्त व्यक्तियां दी आदत हुन दे है कि ओस्त चीज नू अपनी पदर तक नीमा लेहुन दे है। तोम तान लोना अते बेज़ती करना आस्त व्यक्तियां दाईक खुंडा हत्यार हुन्दे है। नमे विचार अपनाओन जा अपनाई विचारानू त्यागन दी उनादी सम्रथा सीमत हुन्दी है। पर बौग इनती विच होन कारण आस्त व्यक्ति परिवर्तन दे मारते रुकाव्टा खडियां जरूर कर दी है। किसे दी बेज़ती करना उसनू अग्ये वदन तो रुकन दाईक हत्यार है। जिस्ती प्रमप्रागत समाजा मिच विशाल पदर दी वर्तो हुन्दी है। प्रमप्रागत समाज परिवर्तन दे वरुदी हुन्दी है। मनुख दस मुच्या जीवन संगर्ष मैं है। इर्खा, किरना, स्वार्थ, हिंसा, वैर्विरोध, पै, तोंता, बेजदी, गणा, आद, सब संगर्ष दी देन हन, जदोंके प्यार, मिलवर्तन, मितरताद, संगर्ष तुम् मुक्त वस्थामा हन, संगर्ष किसेवी परकार्दा हुए, मुनुख दी बिर्ती, आप मोहारे पक पाती यते स्वार्थी हो जान दी है, वो अपने आले द्वाले दे लोकानू अपने साथियां ते दुश्मना दियां वन्गियां वेचो वन्ड लन्दा है, अपने साथियां तो सह्योग प्रापत करन लई, उना दियो परशंसा करता है, जदों के विरोधियां जद दुश्मना दा मनो बल देगन लई, उना दी बेजदी करता है, स्वार्थ तो बिना नाई परशंसा संभव उन्दी है, नाई किसे दी बेजदी करन दी लोड़ पेंदी है, जेडा साथे पक चुके नूँ वंगार्दा है उसनू असी सज्जे अपना दुश्मन मिथ लेंदे हैं ते उस दी बेस्थी करके असी समझ दे हैं कि उस दी वंगार खतम हो गई है ते असी अपने संकल्पा नूँ होर कुट के फड़ लेंदे हैं संसार दे महान पसारे बेच जिड़ा किसे इक सोच इक विचारता रहा इक फल्सवेयाद नू अन्तिम साच मानलहीं दे उस तंतर सोच DATARनी नहीं हुन्दा कोई खोज आखरी खोज नहीं हुन्दी कोई सच अन्तिम साच नहीं हुन्दा इस सारी यतन हन ठाक गए व्यक्ति किसे एक गरंत पोत्थी पोस्तक जा किसे एक विचार जाम विचारता रानल चिमर जान दे हन। ते उसनों अंतिम साच समझ लेन दे हन। जीवन दे कई पुले खेते खिच्चा अजञ्या हान जड़ियां साधी सोच अते चाल दोहानू विगाड़ देंदी आहान। इस विगड़ी होई चाल बारे जेडा भी संकेत करदा है उस दियां कईयां गल्लानू असी अपनी बेज़ती समझन लग पेंदे हैं। ते अपने आपनू सुरख्यत करण ले उस दिबेज़ती करण लग पेंदे हैं। शांती तो मुक्त होन दी भी है ते पूझा पाड तो मुक्त होन दी भी है। चाहे दाता यह है, के डॉक्टर सानों ब्यारिय द्वायां दों थ्यागन दा होसला दें, पर इमें बहुत काथ हुनता है interpretative. इवे ही लोड़ दा इस गल्दी है कि पूझा पाठ सानु शान्ती भी देवे ते पूझा पाठ तो मुक्त होन दा साहस भी देवे पर इवे नहीं होंदा असी बिमारियां दा दुवाया नाल ते शान्ती दा पूझा पाठ नाल वो टंदरा कर लेने हैं सुख दी प्राप्ती नल दुखदान्त नहीं हुंदा दुखदान्त ओदों हुंदा जदो असी सुख दी इच्छा ही त्याग दिनने है असी परुपकार करके भी इसले ही दुखी हुंदे है क्योंकि असी तानवादी जा परशंसा दी आस लालन दे है जे तानवादी आस त्याग दित्ती जावे ता सानु कोई भी दुखी नहीं कर सकेगा असी बेजती भी इस करके मैसूस कर दियां क्योंकि साधे मन विच परशंसा दी इच्छा चुपी हुन दिये जे परशंसा दी इच्छावी ते आग दिती जाये ता मनुख इज़त बेजती तो मुक्त हो जान्दे बुद्ध दी हर मूर्ती त्योडी ते मुस्कुराट दुहां तो मुक्त हुन्दी है बुद्ध परशंसा ते बेजती दुहां तो परिहल महान विचारानू आस्तन ग्यान दे तरा तल तेटे कोणा अक्सर संभव नहीं हुंदा नमे विचारानू अपनाओं अते सिखन दे पक्षूं हर किसे दी रफ्तार वखरी हुंदी है असी सारे नमे विचारानू वखरे वखरे टांगनाल पर्खदी हां जिवे साडे सारे ने रस्ते दिया रुकावता वखरी हां इमें साडे पक पात वखरे हुंदे हां इमें साड़ा इज़त बेजती प्रती द्रिश्टी कोण वी वखरा वखरा हुंदे हर पेडी दी बेजती प्रती सोजी वखरी हुंदी है हर पेड़ी दा परशंसा दा टांग भी वखरा हुंदा है चंगे बढननाल मुश्कलां ते समस्यामां दो में कड़ जान दिया हन पर चंगे बढनना ही ते सब तो वद मुश्किल है औस्त व्यक्ति तो अनू चंगा भी नहीं बढन देंगे जरूरी नहीं के चंगे होन दा उनन दा पैमाना तो अनू परवान होई इस थिती वेच जान तुसी बेस्ती मैसूस करोगे जाओ बेस्ती मैसूस करनगे औस्त व्यक्तियां दा विकास रुक्या होया हुंदा है उप्रम्प्रानू द्रिड करके अपने इनकलाभी हुन दा परंपाल दे हैं जदो मनुख दा विकास रुक्यान दा तो उस विच ग्रोधी जन्नमे विचारानू समझन अपना उन जा विचारन दी हिम्मत वी मुक्यान दी है रुकावट किसे वी प्रकार्दी हुवे उस नल संकट उसर दे हन सुमच्य समाज दा संकट हर व्यक्ति दा वी संकट हुन दै बेश्दी करन दी पावना किसे दी मौत तो पहलाई उसनू मारन दी इच्छा विचो उप्जदी है विशाल द्रिष्टी नल वेख्या जाए ता इर्खा, किरणा, गाला, तोमता, दूशन अते बेश्दी आद दियां पावना मनुखी विकास देती हास ते मनुख दियां महान प्राप्तियां हन मनुख दे विकास देती हास विच ओ दिन पा गंवाला सी जोदो मनुख ने अपने विरुधी जा दुश्मन विरुध हत्यार वर्तन दी था गालां काड़िके जा बेश्दी करके जा तोमता लाके काम सार्या होईगा जे मनुख कोल के से नुँ हराउन ले गालां कड़न जा बेश्दी करन दी समरथा ना होंदी ता मनुख ही ते हास विच तबाही ते हिंसादा बहुत अधिक बोल बाला होणा सी बेश्दी सानु गल्ती नु दोहरान तो रोकती है बेश्दी साड़ी अगलेरी कारज कुशलता वदाउं दी है एसानु अपना विहार सुधारन दे रा पौन दी है एसानु स्थिती उत्ते काबू पौन ले वंगार दी है बेश्दी दो देशाओं दे इनकिती जान दी है आम करके उदेश दुझे दे मनो बलनो डेग के उसनु निरुध शाहत करना होंदे पर बहती वरी उदेश दुझेन् cognition अपना विहार सुधारन दे रा पौना होंदे अते कोई पैडा काम करन तो रोकना होंदे जे कोई तो अड़ी बेस्ती करे ता बेस्ती होनु प्रांतों पुछना के ठीक कम करन्दा टांग वी दस दे जाओ, उठ ठंबर जाएगा, उठ हैरांता होए गई, परिशान भी हो जाएगा जे तुसी एक सफेद कागस दे काला ता बाला दियू, ता हर कोई उस ता बेवल वेखेगा, अले द्वाले दे सफेद कागस वाल किसे दी नजर ने जाएगे लोग गुसे होन वेच गालां कड़न वेच बेश्ती करन वेच ना देर करदे हां, ना उदार करदे हां, ना इस सबर करदे हां जे कोई टेलिफोन होते तो अनु वाहो दाई गालां कड़ के टेलिफोन राख दै, ता तुसी उननी बेश्ती मैसूस नहीं करोगे जिनना तो आनू इस गाल दा दुख ते गुसा होएगा कि तो आनू उस वेले जवाबी गालां कड़न दा मौका नहीं मिलिया जे किसे ने बहुत मेंगी कपड़े पाई हून तो निकी जी गाल दी भी बड़ी बेस्ती मैसूस करदे बेस्ती दे पकों स्वेर दा समा बड़ा खतरनाक हून दे जो कि स्वेर ही साधी बेस्ती करदे तासी सारा दिन लोका ना लड़दे चगड़दे ते खेबड़दे रहांगे ते कञ्यादी बेस्ती करदे मांगे इकल्यां होई बेस्ती दे मुकाबले सब दे सामने होई बेजती बरदाश्ट करनी ओखी हुंदी है कई रिष्टेदारियां किसे वेले दी होई किती बेजती कारण सदा विगड़ जान दी हान कौन है जी दी कदे बेजती होई नहीं जा जिसने किसी दी बेजती किती नहीं बेज थी आधुनिक युगदा वर्तारा है। जेत वड़ी आज बेज थी नहीं होई, ज़ा तुसी किसे दी बेज थी नहीं कर दे, तैदा एही अर्थ हो सकत है के तुसी आधुनिक नहीं। सजणान कतल करंदे मनसूबे जमें आधुनिक युगदा वर्ता रहा हन। उमें दूजियां प्रती दुर्पावनावी आधुनिक युगदा मुखलच चन है। जोके युगविच नित दिन निरादर इसली वद रहा है क्योंकि आधर दी साधी इच्छा बहुत वद रही है। जोके युगदा मुखलच चन है। जोके युणान विच जदो एक फिलासफर नू जेल विच बंद कर दिता गया। ता उसने किया बहुत दिना तो एथे आउन दी इच्छा सी। आज मैं बहुत खुश्या। हार इक महान वियक्ति संसार वेट सैन शीलता दी कोई नमी उदारन सिर्ज दै। ते बेजती दे हत्यार नू अपनी सैन शीलता दी तिखी टालू ते बरदाश्त कर दै। महान वियक्तियां दाए एक वड मुला योगदान हुन दै कि वो अपनी उदारन नाल संसार दे वेर विरोधा नू कट कर दे हन। अते मनुख नू सब्यक बनाउन ले नमा राव लीक दे हन। महान वियक्ति साढ़ी नजर ते साढ़ी विहार नू उच्चा कर दे हन। जिस नू असी असमान कहन दे हन। वो असल विच साढ़ी नजर दी हद हन दे है। पर असलियत एवी है के दूजयां उते इतबार करन दी साढ़ी योगता भी कट दी जा रही है। नतीजे वजों साढ़ी लगपग सारे रिष्टे स्वार्थ अधार थोन कारण बेस्ती वाले रिष्टे बन दे जा रही हन। जिमें बच्चे टीका लगन तो पहला है रोण लग पेंदे हन। उमें असी किसे रिष्टे दा बोज जखन तो पहला है विरलाप करन लग पेंदे हन। जिमें नमें बूट बड़े सुने हनथे हन। पर जदोंन उते साड़ी स्रीर दा बोज बेंदाय तो बेट बे हो जांधे हन। इवें सारे रिष्टे मुट विच बड़ी खिच पहुंधे हन। जदो उना उते जिम्मेवारियां दा बोज पैंदा है तो उना दी शकल भी विगड़ जान दी है इमें मिठे रिष्टे वी बेज़दी वाले रिष्टे हो निबड़ दी है प्यार इक जया रिष्टा होंदा है जिस विच सब बेज़ती आनू खिड़े मत्थे सै जान दी समरथा होंदी है इदा कारणी है कि प्यार दा रिष्टा सर्दा अपना सी हेड़या होंदा है ते असी इस रिष्टे रहीं सब रिष्टे आं तो पार जान दा यतन कर दे है प्राबदान बवी कदेनी हुएगा जे तुसी प्यार दी इज़त बेजती दा ते अनराखे करोगे तो तो अनू केवल बेजती दी ही प्राप्ती हुएगे प्यार ते नफरत दो में पक पाती वर्ता रहन की कोई तरकशील टांगनाल दा सकद है कि जिनानू उसी प्यार कर देया उननू प्यार ही क्यों कर देया ते जिनानू नफरत कर देया उनननू नफरत ही क्यों कर देया सानू अपने पुत्रा तियां दे आओ गुण दिखाई नहीं देंदे ते दूजियां दे गुण नहीं देश्दे आम तौरू ते जड़ा साड़ी उमीद ते पूरा नहीं उतरदाऊ सानू निराश करता है निराश्ता दी पावना विच्चों बेजती करंदी उतेजना पैदा हुंदी बेजती कर्रया व्यक्ती अपना मानसिक ते पावक संतुलन गुआ बैटता है एक ग्वाचिया होया संतुलन आले दुआले विच्च भी निरास्ता वदोंदै बहुत अदिक निरास्ता हिंसा दा रूपता अरलेंदी है किसे दा कतल करना बेजती करंदी पावना दा अंते में रूप हुंदै गालां ते चिड़का खाणा ते बेजती करवाणी नोकरा लिव फरस दाईक पाग रही हन उलामा दी बेजती बेजती नहीं परती थुंदी सी ओ बेश्दी नू मालकां दे प्रबल पावांदा प्रग्टावाई समय देसान। स्यास तते शक्ती दे मालक अते हकोमत दे रुची वाले व्यक्ती अक्सर दूजयां दी बेश्दी कर दे हन। स्थिती दा व्यांगे है के मनुख दा समुच्चा जीवन उदेश ता हॉमे तो मुक्त होन ले हुन दे है पर उदे सारे यतनू दी हॉमे नू वदों दे हन। गुरू केंदे ही उस नूहन जीड़ा इस दवन्द तो मुक्त होई एथियसी गुरुआ जा दर्वेश्चा दी नहीं आम व्यक्तियां दी गल कर रहे हैं। जवाननी वी ओदों ही खतम हुन दिया जदों सी बुड़ा पे बारे सोचन लाग पेने हैं। जिमें आकड के नचना जा गुसे नाल गौणा संभव नहीं हुन्दा उमी तो मतला के जा बेजती करके किसे वलों परवान कीते जाना भी संभव नहीं हुन्दा। जदों जीवननू देश मिल जाए जिन्दगीनू अर्थ मिल जान। पैरानू मंजिल दिस पाई ते हत्थानू कम लब पाई तक कोई वी बेजती रुकावट नहीं बन दे। वेला मनुक की परेशान हुन्दा है। जिवन जों मनुक परेशान हूएगा उस दी कुदरती नींद कट दी जाएगी। जियों जियों नींद कट दी जाएगी, उन्नाई उदे रे बेचैन हुंदा जाएगा, उन्नाई उदे जीवन विच संतुलन कटेगा, उदे विहार विच गैर जमे वरी आएगी, उप पागला वांग विचरेगा, बेज़त हुएगा, दूज्यां दी बेज़ती करेगा जियों जियों नींद कटेगी, तियों तियों मनुक नास तक हुंदा जाएगा, बेचैन ते परेशान ते उनिंदा व्यक्ति, पर मात्मा नाल, प्रकिर्टी नाल एक सुर नहीं हो सकदा, बेचैन व्यक्ति वेच कुझ वी सविकार करंदी योगता नहीं हुंदी, कोई वी ह अंडन सार रिष्टाउ सारंदी समरथा नहीं हुंदी, नींद दे खारज हून नाल सुखामे सबंदांदी संभावना कट दी है, एक कटी हुई संभावना सानू बेजती करन करौन दे रापोंदी है, जोदो मनुखनू किदरे भी तरवास नहीं मिल दी, उस वेच टौन उख भाडन दे तबा करन्दा वेग बलवान हुंदा है, बेजती सौन नहीं देंदी, ठकावट जगंनी देंदी, ए जिंदगी ते मोत दी विचकारली स्थिती हुंदी है, तंद्रुस्त सरीर अग्याकारी हुंदा है, जदो के विमार सरीर बागी हुंदा है, आत्मक पक्तों विक्सत मन अपने आप विच अनंद रूप हुन दै, वो अपने ते दूजियां ले कष्ट नहीं सिर्जदा, वो अंदरों सुतंतर हुन दै, वो हर किसे नूं सुतंतर वेखना चौन दै, वो सुच दूजियां प्रती इज़त दा जज़बा जाग दै, पैड़ी करम बेजती नाल चुलसे हुई परमाय हुई मन दा करम हुन दे हां, साधे नाल जो कुझ वी वापर दै, वो एक दिन दे केरे विच वापर दै, हर मनुक रोज इक नमा बंदा बनके जाग दै, आस्त व्यक्ती अक्सर अतीत दी जिलन विच फसे हुन कारन, मौका मिल दे बावजूद बेजती नू नहीं पुल दे, ती अपने जखम परण नहीं दन दे, निर्सन दे बेजती उपरंद असी सारे दुबारा संतुलन प्रापत करन विच वाक वाक समालों दे हां, पिठ अते पिठ दे उपरों लेके थले तक दे सारे पाग बेजती सैन दे अख परवा देता जानते है, जिवें कांद दियों सारे समय इट्टां एक दुजे दे विरोध विच टिकाइना जान दिया हन, उमें जिन्दगी इज़त बेजती दे अंतर विरोध दानाल उसरी हुई है, ये अंतर विरोध जीवन नू कम्जोर नहीं कर दे, उसनू शक्ती दे सानू याद रखनां चाहिद है, के समाज दा निर्मान, शान्ती पूरन टंगारनाल नहीं होया सी, सो समाज विच्चों शान्ती मिलनी वी संबब नहीं, समाज विच रहन दियां इज़त दी अभिलाशा, असमानी बिजली दी रोश्नी विच अपनी एन कलब बन वांग है, अनुशासंतों बिना जिमें कोई खेड नहीं खेड़ी जा सकदी, उमी एक पड़ादी खुशाली बिना इज़त बेज दी दा मैच वी संबब नहीं हुंदा, कई वियक्तिय जाई हुंदे हान जिनानोसी मिल दी थोड़ा चेरां, पर पच्चतों दे जीवन पारां, कई व कई सानु मिलदे कुझ पला लई हान, पर सानु सदा सदाले संबाल लेंदे हान, कई हनेरा बनके आउंदे हान, कई निरा नूर हुंदे हान, कई खाली हत्था नालवी दूजियांदी चोड़ी पार देंदे हान, कई साड़े हत्था मिच फड़यावी खोलेंदे हान, जीव अंध विश्वासियां दी पीडवड़ी हुंदी है, पर गुरु सदाई कले हुंदी हैं। बेजदियां सडारा रोक दियां हन, पर जिनाने पोंचणा हुंदे, वो बिया बना विच्चु लंकिवी अपने करानू अपड़ जांदे हन। तानुवाद।